Hello students, I am Manoj sir from Learning Point. जैसा कि आप जानते हैं कि अभी active and passive voice का सीरीज चल रहा है। मैं इसके पहले वाले वीडियो में पास्ट इंडेफिनिट और प्रेजेंट इंडेफिनिट इन दोनों टेंस के ऊपर आधारित एक्टिव से पैसिव कैसे करते हैं मैंने आपको बताया था। और आज का टॉपिक है present continuous and past continuous. Present continuous और पास्ट कंटिन्यूअस को हम पैसिव में कैसे चेंज करते हैं, बहुत ही सरल तरीका से मैं आपको बताने जा रहा हूं। और प्रेजेंट कंटिन्यूअस और पास्ट कंटिन्यूअस के अफर्मेटिव सेंटेंस हो या निगेटिव हो या इंट्रोगेटिव हो, कोई टेंशन नहीं। अब आइए आपको हम समझाते हैं। देखिए, पहले हम लोग पढ़ते हैं present continuous. Present continuous tense का जो स्ट्रक्चर होता है पैसिव का, बस आपको वही ध्यान से समझना है। जैसे प्रेजेंट कंटिन्यूअस पर आधारित जो भी टेंस है उसको हम एक्टिव से पैसिव में कैसे चेंज करेंगे, आप इसके स्ट्रक्चर को देखिए। पैसिव वॉइस में पहले हम सब्जेक्ट को रखते हैं, फिर सब्जेक्ट के अनुसार इज एम आर को रखते हैं, फिर उसके बाद बीइंग का प्रयोग किया जाता है, उसके बाद वर्ब के थर्ड फॉर्म और उसके बाद बाई का प्रयोग करते हैं और लास्ट में ऑब्जेक्ट का प्रयोग करते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल, पहला एग्जाम्पल है he is reading a book. जैसा कि आपको बताया गया है कि एक्टिव से पैसिव करते समय हम एक्टिव वॉइस के सब्जेक्ट को पैसिव में ऑब्जेक्ट बना देते हैं और एक्टिव वॉइस के ऑब्जेक्ट को पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट बना देते हैं। तो देखिए इस सेंटेंस में he is reading a book, a book क्या है, ऑब्जेक्ट है। जब पैसिव बनाएंगे तो अ बुक को हम पैसिव में सब्जेक्ट कर देंगे। तो देखिए अ बुक यानी एक किताब, यानी एक बुक क्या है, सिंगुलर है, इसलिए हम इज का प्रयोग यहाँ करेंगे। उसके बाद देखिए रीड में I N G है, इस I N G को हम यहाँ पर ला देते हैं और इसको बीइंग के रूप में लिखते हैं। अब बचा रीड, तो रीड का थर्ड फॉर्म रेड हो गया। उसके बाद में बाई का प्रयोग करेंगे और ऑब्जेक्ट है यानी ही जो सब्जेक्ट है एक्टिव वॉइस का, ये पैसिव में ऑब्जेक्ट हो जाएगा, यानी ही का ऑब्जेक्ट हिम होता है। बस इतनी ही सी बात समझनी है। अगला एग्जाम्पल है शी is teaching मी, वह मुझे चिढ़ा रही है, यानी इसमें ऑब्जेक्ट मी है। जब पैसिव वॉइस बनाएंगे तो ये मी का सब्जेक्ट हो जाएगा आई, यानी जो ऑब्जेक्टिव केस मी है ये पैसिव में नॉमिनेटिव केस आई हो जाएगा जो कि सब्जेक्ट होगा।
और आई के साथ हेल्पिंग वर्ब एम का प्रयोग होता है, हमने एम को रखा। फिर इसके बाद क्या है, बीइंग, यानी जो I N G है उसके स्थान पर हमने बीइंग कर दिया। अब बचा टीस, और टीस का थर्ड फॉर्म होता है टीस्ड। उसके बाद प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग करते हैं और लास्ट में ऑब्जेक्ट यानी कि सी का ऑब्जेक्ट हर होता है। अगला एग्जाम्पल है Ram is cutting the trees, यानी ऑब्जेक्ट जो है द ट्रीज ये प्लूरल में है, तो ये जब सब्जेक्ट बनेगा द ट्रीज तो जब प्लूरल होगा ट्रीज तो इसके साथ प्लूरल वर्ब क्या होना चाहिए, आर। तो हम यहाँ से आर को ला करके यहाँ रखे हैं। इसके बाद फिर यहाँ पर I N G है, इसलिए हमने बीइंग का प्रयोग किया। अब बचा कट, यानी कट का थर्ड फॉर्म कट होता है। उसके बाद प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग करते हैं और अंत में ऑब्जेक्ट को रखते हैं, यानी राम यहाँ सब्जेक्ट है तो राम सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट हो जाएगा, क्योंकि मैंने पहले भी बताया था कि नेम में कोई परिवर्तन नहीं होता है। अगला एग्जाम्पल है, ये निगेटिव सेंटेंस में है, he is not playing hockey, वह हॉकी नहीं खेल रहा है। अब देखिए यहाँ पर सेंटेंस निगेटिव में है एक्टिव वॉइस का, तो पैसिव भी इसका निगेटिव होगा। इसमें ऑब्जेक्ट हॉकी है, इसको पैसिव में सब्जेक्ट बनाएंगे। तो हॉकी क्या है, सिंगुलर में है। इसके बाद में इसके साथ इज का प्रयोग होगा और यहाँ नॉट है तो यहाँ भी हम इज के बाद नॉट कर देंगे। I N G है इसलिए पहले हम बीइंग का प्रयोग करेंगे, फिर प्ले का थर्ड फॉर्म, उसके बाद प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग करेंगे और लास्ट में ऑब्जेक्ट हिम है, यानी सब्जेक्ट इसका ही है, इसलिए पैसिव में इसका ऑब्जेक्ट हिम हो जाएगा। अगला एग्जाम्पल है इंट्रोगेटिव से, देखिए are you reading a novel, क्या आप नॉवेल पढ़ रहे हैं, यानी ऑब्जेक्ट क्या है, अ नॉवेल। अब देखिए यहाँ आर जो लगा है ये यू के हिसाब से, ए, हेल्पिंग वर्ब आर लगा है, लेकिन जब हम ऑब्जेक्ट और नॉवेल को पैसिव में सब्जेक्ट बनाएंगे तो नॉवेल के हिसाब से हेल्पिंग वर्ब होगा, यानी अ नॉवेल सिंगुलर है तो हमने पहले इज का प्रयोग किया, इसके बाद में ऑब्जेक्ट को जो अ नॉवेल था उसको हमने सब्जेक्ट बना दिया, तो is a novel I N G है, मैंने बीइंग कर दिया, फिर रीड का थर्ड फॉर्म रेड हो गया, उसके बाद बाई, उसके बाद ऑब्जेक्ट you का प्रयोग किया गया। जैसा कि आपको पता है कि यू जो नॉमिनेटिव केस है उसका ऑब्जेक्ट भी यू होता है, इसलिए हमने यहाँ पर यू का प्रयोग किया। अब देखिए इंट्रोगेटिव सेंटेंस यहाँ है और यहाँ पर भी इंट्रोगेटिव है, लेकिन यहाँ डब्ल्यू एच क्वेश्चन का प्रयोग हुआ है। तो देखना है डब्ल्यू एच क्वेश्चन को हम उसी के स्थान पर रखते हैं, इसमें कुछ अलग से नहीं करना है। जैसा, जैसा कि देखिए why is he beating you, वह तुम्हें क्यों पीट रहा है। Why is he beating you, वह तुम्हें क्यों पीट रहा है। अब देखिए यहाँ पर जो वाई क्वेश्चन वर्ड है इसको हमने एज इट इज वहाँ पर रख दिया। अब इसमें ऑब्जेक्ट है यू, तो यू के साथ हेल्पिंग वर्ब आर होता है, इसलिए हमने यहाँ से पहले आर को रखा। फिर ये जो ऑब्जेक्ट यू है यहाँ पर ये सब्जेक्ट हो गया। इसके बाद आई एन जी है तो हमने बीइंग का प्रयोग किया, और उसके बाद बीट, बीट का थर्ड फॉर्म बीटन, और इसके बाद में बाई प्रीपोजिशन एंड लास्ट में ऑब्जेक्ट हिम, यानी इस सेंटेंस में सब्जेक्ट ही है, इसका पैसिव में ऑब्जेक्ट हिम हो गया। और इंट्रोगेटिव सेंटेंस में हमेशा क्वेश्चन मार्क का इस्तेमाल करना है, चाहे वो एक्टिव हो या पैसिव। सेम इसी तरह से पास्ट कंटिन्यूअस का भी पैसिव होता है, सिर्फ अंतर होता है कि प्रेजेंट कंटिन्यूअस में is are am helping verb होता है और पास्ट कंटिन्यूअस में वॉज वर होता है। यदि सब्जेक्ट पैसिव वॉइस का सब्जेक्ट यदि सिंगुलर में है तो आप वॉज का प्रयोग करेंगे, यदि पैसिव वॉइस का सब्जेक्ट प्लूरल में है तो आपको वर लगाना है। बस सेम प्रक्रिया है, बस हेल्पिंग वर्ब का अंतर है। देखिए पास्ट कंटिन्यूअस, पहले सब्जेक्ट को रखेंगे, फिर उसके बाद हेल्पिंग वर्ब सब्जेक्ट के हिसाब से वाज या वर को रखेंगे, फिर बीइंग का प्रयोग करेंगे, फिर वर्ब के थर्ड फॉर्म का प्रयोग करेंगे, फिर प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग करेंगे और अंत में ऑब्जेक्ट का प्रयोग करेंगे। For example, he was reading a book. अब यहाँ पर अ बुक जो ऑब्जेक्ट है पैसिव में सब्जेक्ट हो जाएगा। अ बुक, अ बुक क्या है, सिंगुलर है, इसलिए हम इसके साथ वॉज का प्रयोग करेंगे। इसके बाद देखिए आई एन जी है तो इस आई एन जी को हटा करके यहाँ पर क्या कर देते हैं, बीइंग में बदल देते हैं। अब बचा रीड, तो रीड का थर्ड फॉर्म रेड हो गया। उसके बाद प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग करते हैं और अंत में ऑब्जेक्ट यानी सब्जेक्ट एक्टिव वॉइस का ही है तो पैसिव में इसका ऑब्जेक्ट हिम हो गया। अगला एग्जाम्पल है शी वाज टीसिंग मी, वह मुझे चिढ़ा रही थी। अब यहाँ पर ऑब्जेक्ट है मी, जब पैसिव करेंगे तो ये मी पैसिव वॉइस में सब्जेक्ट यानी आई हो जाएगा। आई क्या है, सिंगुलर है, इसलिए आई के साथ वाज का प्रयोग किया गया है जैसा कि यहाँ दिखाया गया है। उसके बाद फिर बीइंग, तो यहाँ बीइंग का प्रयोग करेंगे। इसके बाद टिस का थर्ड फॉर्म टिस्ड हो जाता है। उसके बाद प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग करेंगे और अंत में यानी सब्जेक्ट सी है तो इसको पैसिव वॉइस में ऑब्जेक्ट हर बना देंगे। अगला एग्जाम्पल है Ram was cutting the trees, Ram पेड़ काट रहा था, यानी जो ऑब्जेक्ट ट्रीज है ये प्लूरल है, इसलिए पैसिव में इसको हम सब्जेक्ट बना देंगे द ट्रीज आर.
अब ये सब्जेक्ट जो ट्रीज है ये प्लूरल है, तो इसके साथ प्लूरल वर्ब वर का प्रयोग किया गया है और यहाँ आई एन जी है इसलिए यहाँ पर बीइंग का प्रयोग किया गया। फिर कट का थर्ड फॉर्म कट ही होता है, उसके बाद बाई का प्रयोग करेंगे और अंत में ऑब्जेक्ट राम का, क्योंकि नाम में कोई परिवर्तन नहीं होता। यहाँ सब्जेक्ट राम था और ऑब्जेक्ट भी राम ही रहेगा। अगला एग्जाम्पल है he was not playing hockey, वह हॉकी नहीं खेल रहा था। तो देखिए यह सेंटेंस निगेटिव में है, तो हॉकी जो ऑब्जेक्ट है इसको पैसिव में हम सब्जेक्ट बना देंगे, यानी हॉकी सिंगुलर है इसलिए वॉज सिंगुलर वर्ब का प्रयोग किया गया। एक्टिव वॉइस का सेंटेंस निगेटिव में था इसलिए पैसिव में भी वॉज के बाद नॉट कर देंगे और I N G के लिए यहाँ पर बीइंग का प्रयोग करेंगे और प्ले का थर्ड फॉर्म प्लेड हो जाएगा, उसके बाद बाई का प्रयोग करते हैं और अंत में ऑब्जेक्ट, यानी इस सेंटेंस का सब्जेक्ट ही था इसलिए पैसिव में इसको हिम कर दिया गया। अगला एग्जाम्पल इंट्रोगेटिव से है, were you reading a novel, क्या आप उपन्यास पढ़ रहे हैं। यानी कि अब अ नॉवेल जो ऑब्जेक्ट है ये पैसिव में सब्जेक्ट हो गया, तो अ नॉवेल क्या है कि सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो इसलिए सिंगुलर वर्ब वर के जगह पर यहाँ वाज हो जाएगा, क्योंकि वर यू के हिसाब से लगाया गया था। अब ये ऑब्जेक्ट अ नॉवेल जो है जब पैसिव वॉइस का सब्जेक्ट बनेगा तो इसके साथ अ नॉवेल क्या है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, इसलिए हम वॉज सिंगुलर का प्रयोग करेंगे। इसके बाद अ नॉवेल सब्जेक्ट हो गया, I N G था इसलिए यहाँ पर बीइंग में इसको हम बदल दिए। अब रीड का थर्ड फॉर्म यहाँ रेड हो गया, उसके बाद बाई प्रीपोजिशन का प्रयोग करेंगे और अंत में ऑब्जेक्ट, अ, सब्जेक्ट you था इसलिए इसका ऑब्जेक्ट भी यू ही होता है और क्वेश्चन मार्क लगाना है। अब देखिए लास्ट जो है ये जो है क्वेश्चन वर्ड है, यानी यहाँ पर भी व्हाई का प्रयोग किया गया है। Why was he beating you, वह तुम्हें क्यों पीट रहा था। ओके, तो अब देखिए वाई को जैसा कि मैंने बताया कि क्वेश्चन वर्ड को उसके जगह पर रख देते हैं, हमने वाई को पैसिव में भी उस, उसी के जगह पर रखा और इस सेंटेंस में जो है you object है, अब ये पैसिव में सब्जेक्ट बन जाएगा। तो जब सब्जेक्ट बनेगा यू तो यू के हिसाब से प्लूरल वर्ब वर का प्रयोग किया जाएगा, क्योंकि आप अभी जानते हैं कि यू के साथ वर का प्रयोग होता है। तो यू के हिसाब से यहाँ पर वर का प्रयोग किया गया। इसके बाद में जो ऑब्जेक्ट you था वो यू यहाँ सब्जेक्ट हो गया। इसके बाद में जो I N G लगा है उसके स्थान पर हमने बीइंग का प्रयोग किया। इसके बाद बीट का थर्ड फॉर्म बीटन हो गया। उसके बाद प्रीपोजिशन बाई का प्रयोग किया गया और इस सेंटेंस में सब्जेक्ट ही था इसलिए इसको पैसिव में हमने ऑब्जेक्ट बना दिया और अंत में क्वेश्चन मार्क लगा दिया। बस इतनी ही सी बात आपको जाननी है एक्टिव से पैसिव करने का।
तो मुझे पूर्ण विश्वास है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, आप समझे भी होंगे। और यदि इसको एक बार में नहीं समझते हैं तो दो बार देखिए, हंड्रेड परसेंट आपको समझ में आएगा, क्योंकि मैंने स्ट्रक्चर के माध्यम से आपको समझाने का प्रयास किया है। तो ओके, आपको यदि पसंद आया है तो इसको लाइक ज़रूर करना, आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, और सब्सक्राइब जो अभी तक से नहीं किए हैं प्लीज़ आप ज़रूर करना, क्योंकि पर डे मैं आपको नया ग्रामर की दुनिया में एक नया चीज़ लेकर आओ-, आऊँगा और आपके पास एकदम नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पहुँचते रहेगा। ओके, तो चलिए फिर हम कल नए एक्टिव से एंड पैसिव के माध्यम से आपसे मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद।